तो दोस्तों, जैसे आप एंड्रॉयड फ़ोन में या फिर आईफोन से कोई भी ऐप अगर download करना चाहते हैं तो आप एंड्रॉयड में गूगल प्ले स्टोर में जाते हैं और आईफोन में ऐप स्टोर में जाके download करते हैं apps को। लेकिन आप Windows में कहाँ पे जाके apps को download कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पे Start, यहाँ पे Start बटन देख पा रहे हैं, यहाँ पे जाके इसमें क्लिक करेंगे और इसमें आपको सिंपली लिखना है स्टोर। तो सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे आ जाएगा Microsoft Store. ये जैसे गूगल प्ले स्टोर है वैसे ही Windows के लिए ये ऐप स्टोर है। यहाँ से आप कोई भी apps, games download कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आ गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं apps, गेम अलग-अलग सेक्शन बना हुआ है। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है, नेटफ्लिक्स है, VLC, Spotify, Instagram, आपको सब मिलेगा। थोड़ा नीचे जाएंगे तो आप यहाँ पे games भी देख सकते हैं, Asphalt 8, Candy Crush, Angry Bird ये भी है, एडोब एक्रोबैट रीडर भी है। जैसे प्ले स्टोर में आपका apps रहता है वैसे ही Windows PC में आप apps को Install कर सकते हैं। जैसे मैं ये व्हाट्सएप में क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद ये व्हाट्सएप का ये Installation पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप Get देख रहे हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जो कोई भी ऐप आप Install करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे Get में क्लिक करेंगे। देखिए ऑटोमेटिक download शुरू हो जाएगा और उसके बाद ऑटोमेटिक आपके computer में Install हो जाएगा। तो मैं ये व्हाट्सएप आपको करके दिखाता हूँ। देखिए ये Install हो गया है, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन है। मैं इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ। अगर आप व्हाट्सएप जो है वो डेस्कटॉप में नहीं आया है तो आप सिंपली यहाँ पे Start में क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको व्हाट्सएप मिल जाएगा। यहाँ पे जितना भी ऐप आपके Windows में Install है सारे यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। आपको अगर नहीं मिल रहा है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे टाइप करके सर्च कर सकते हैं। देखिए व्हाट्सएप आ चुका है। अगर ऐप स्टोर में आपको कोई ऐप नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आप ऊपर सर्च कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने computer में apps को Install कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा हो तो एक लाइक कीजिए, चैनल में नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।